अब हम लोग जो है nav grah storta का वर्ड बाय वर्ड मीनिंग देखेंगे और प्रोनाउंसिएशन सीख लेंगे। अत ओम श्री गणेशाय नमः। श्री गणेश भगवान को मेरा नमस्कार। अथ श्री nav grah storta। नव इस प्रकार nav grah storta शुरू होता है। जपा कुसुम संकासम काश्यपेयम महाद्युतिम, जो गुड़हल के फूल के समान है, मतलब जिसका कलर गुड़हल के फूल के समान है, ऑरेंजिश रेड है, जो कश्यप ऋषि के पुत्र हैं, काश्यपेयम महाद्युतिम, जिसका रेडियंस, जिनका जो तेज है वो महान है। तमोरिम सर्व पापघ्नम, जो तमस के मतलब इनडिसाइसिव नेचर के शत्रु हैं, पाप के, पाप को नाश करते हैं, पापघ्नम। वैसे दिवाकरम, जो दिन करते हैं, दिन के कारक हैं, वैसे भगवान सूर्य नारायण को मेरा प्रणाम, प्रणतोस्मि। एक बार जपा कुसुम संकासम काश्यपेयम महाद्युतिम तमोरिम सर्व पापघ्नम प्रणतोस्मि दिवाकरम। दूसरा श्लोक जो है वो चंद्रदेव के लिए है। दधि शंख तुषाराभम क्षीरोदार्णव संभवम, मतलब जो दही, शंख या स्नो के कलर के हैं, क्षीरोदार्णव मतलब जो क्षीर, इसमें दो शब्द है, क्षीर और दूसरा है अर्णव, ठीक है। मतलब क्या है कि दूध के ओशियन, उसके, उससे जो जन्मे है, मतलब चंद्र देवता का ऐसा कहानी है कि उनका जो है क्षीर सागर से उत्पत्ति हुआ है, तो क्षीरोदार्णव संभवम, ठीक है। नमामि शशिनम सोमम, तो ऐसे शशि को मेरा प्रणाम, जो कि सोम, सोम मतलब एक ऐसा सोम को ऐसा लिक्विड बताया गया है जिससे क्या होता है, आनंद के लोग जो आनंद के स्टेट में पहुंच जाता है। इसीलिए भगवान शिव अपने माथा पे जो चंद्र लगा करके रखते हैं, क्योंकि वो सदा आनंद में रहते हैं, इसीलिए उनको सोम कहा गया है। नमामि शशिनम सोमम शंभोर मुकुट भूषणम, जो कि भगवान शिव के मुकुट के भूषण है। तीसरा श्लोक जो है वो मंगल देव के लिए, जिसको भौम देव भी कहते हैं या फिर कुज कहते हैं, इसको देखते हैं कि धरणी गर्भ संभूतम विद्युत कांति समप्रभम, मतलब जो कि पृथ्वी से, पृथ्वी के गर्भ से आए हैं, जिनका जो आ, कलर है, जिनका जो एम्बियंस है वो बिजली की तरह है, मतलब बहुत ही चमकीले हैं, एक शार्पनेस है, ठीक है। विद्युत कांति समप्रभम, विद्युत के कांति के समान है। कुमारम शक्तिहस्तम तम मंगलम प्रणमाम्यहम। कुमारम मतलब कि वो हमेशा यंग हैं, शक्तिहस्तम जिनके हाथ में शक्ति है, शक्ति एक भाला टाइप का अस्त्र होता है। दूसरा शक्ति मतलब होता है कि जो एक कमांडिंग, एक अथॉरिटेटिव पर्सनालिटी के हैं, वैसे मंगलदेव को मेरा प्रणाम है। एक बार देख लेते हैं। धरणी गर्भ संभूतम विद्युत कांति समप्रभम कुमारम शक्तिहस्तम तम मंगलम प्रणमाम्यहम। चौथा श्लोक है बुद्धदेव के लिए।
इसको देखते हैं। प्रियंगु कलिका श्यामम। एक प्रियंगु जो है एक पेड़ होता है तो प्रियंगु पेड़ के कली जिसका कलर कैसा होता है तो पर्पलिश कलर का होता है, वैसा कलर है। रूपेणाम प्रतिमम बुधम मतलब जिनका जो रूप है वो जो है किसी को प्रीति करे, प्रीति का मतलब किसी को कोई भी देखे तो पसंद आ जाए। जब हम लोग एस्ट्रोलॉजी में आगे चलेंगे तो हम बताएँ कि बुध जो है रूप देते हैं, कैसे देते हैं वो सब भी आगे बात होगा। तो प्रियंगु कलिका श्यामम रूपेणा प्रतिमम बुधम, तो जो बुध ग्रह है वह उनका जो रूप है वो बहुत ही आकर्षक है, प्रीतिकर है। सौम्यम सौम्य गुणोपेतम, तो बुध जो देव जो है वो खुद तो सौम्य है, मतलब सॉफ्ट स्किल्स के साथ हैं। दूसरा वो सौम्य गुण को देते भी हैं, ऐसा नहीं कि उनके पास है लेकिन वो देते भी हैं, ठीक है। मतलब बुद्ध भगवान प्रसन्न है तो आपको सौम्य गुण प्राप्त होगा। और तम बुधम, ऐसे बुद्ध भगवान को मेरा प्रणाम है। एक बार देखते हैं। प्रियंगु कलिका श्यामम रूपेणाम प्रतिमम बुधम सौम्यम सौम्य गुणोपेतम तम बुधम प्रणमाम्यहम। पांचवा श्लोक जो है वो देवगुरु बृहस्पति के लिए है, वो देखते हैं। देवाणाम च ऋषीणाम च गुरु कांचन सन्निभम। इसका मन, देख मतलब क्या है कि देवों के और ऋषियों के जो गुरु हैं उनका कलर कैसा है तो गोल्डन कलर के हैं। बुद्धिभूतम त्रिलोकेशम। अब कहा गया है कि बुद्धिभूतम, पहले तो भूत सबका मतलब समझते हैं, आज तो बहुत सारा उसमें गलत गलत मीनिंग अटैच्ड है, लेकिन भूत का मतलब जो भी हो चुका है। तो इसका क्या मतलब कि हम भी भूत हैं, आप भी भूत हैं, हाँ हम लोग भी भूत हैं, आप भी भूत हैं, जो भी हो चुका है उसको भूत कहते हैं, ठीक है। तो बुद्धिभूतम मतलब अगर बुद्धि का कोई आ, क्या कहते हैं उसको, पर्सोनिफिकेशन हो, कोई शरीर हो, कोई कुछ दिखे तो जो बुद्धि हो तो वो कैसा दिखेगा, तो जो बृहस्पति हैं, देवगुरु बृहस्पति हैं, वो खुद बुद्धि के अवतार हैं, ऐसा समझ लीजिए। त्रिलोकेशम, जिनका तीनों राज्य में, तीनों लोक में आधिपत्य है। अब कैसे आधिपत्य है? विद्या के कारण आधिपत्य है, ठीक है। तो ऐसे बृहस्पति को, ऐसे जो बृहस्पति मतलब क्या होता है, जो कि वृद्धि करा दे, ठीक है। तो वैसे बृहस्पति को मेरा नमस्कार है। एक बार देखते हैं। देवाणाम च ऋषीणाम च गुरु कांचन सन्निभम बुद्धिभूतम त्रिलोकेशम तम नमामि बृहस्पतिम, ठीक है। आगे देखते हैं। छठा श्लोक जो है वो दैत्य गुरु शुक्राचार्य के लिए है। यह है हेमकुंद मृणालाभम। हेमकुंद मृणालाभ मतलब जो आ, क्या कहते हैं उसको, स्नो में, बर्फ में, जो बर्फीले इलाका में जो कुंद मतलब फूल उगता है, है ना, वैसे फूल का मृणाल मतलब, मृणाल मतलब जो डंटी होता है, जो फूल और पेड़ से अटैच्ड रहने वाला जो डंटा होता है, है ना, तो वो जो डंटा होता है या डंडी होता है उसी को मृणाल कहते हैं। कमल में ये बहुत क्लियरली दिख जाता है, क्यों? क्योंकि वो कमल में मृणाल पे ही फूल निकलता है, ठीक है। और मतलब बाकी फूल में भी दिख जाएगा, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। तो जो हिमकुंद मतलब जो स्नो में या बर्फ में जो फूल उगता है उसके मृणाल के कलर के हैं।
दैत्यानाम परमम गुरु मतलब दैत्यों के आज तक जो गुरु हुए, उन सब में जो सबसे ग्रेटेस्ट जो परम गुरु हुए, वो कौन है? देव, दैत्य गुरु बृहस् दैत्य गुरु शुक्राचार्य हैं, ठीक है? सर्वशास्त्र प्रवक्तारम भार्गवम प्रणमाम्यहम। तो पुराणों में एक कहानी ऐसा भी आता है कि देवगुरु बृहस्पति जो है अपने बेटे कच्छ को भेजते हैं कि आप जाइए और शुक्राचार्य से नॉलेज ग्रहण कीजिए। क्यों कहते हैं? वो इस लाइन में बताया गया है कि सर्वशास्त्र प्रवक्तारम मतलब सारे शास्त्र इनको आता है, आने के साथ ये उनके प्रवक्ता भी हैं मतलब ये उनके on behalf of all the shastras, वो सारे शास्त्रों के तरफ़ से बोल सकते हैं, उनको इतना ज्ञान है। ऐसे भार्गव भार्गव मतलब जो भृगु कुल के हैं, भृगु महर्षि भृगु के जो पुत्र हैं। और भृगु के बारे महर्षि भृगु के बारे में बता दें कि जो भगवत गीता है तो उसमें कृष्ण भगवान अध्याय नंबर शायद पाँच में या चार में बताते हैं कि अगर इन श्रेष्ठों में श्रेष्ठ देखना है तो हम कहाँ दिखेंगे, मतलब भगवान कृष्ण कहाँ दिखेंगे, तो वो बताते हैं कि जो ऋषि और मुनि में, मतलब मुनि में तो कपिल मुनि में बोलते हैं और ऋषियों में जो है भृगु ऋषि में बोलते हैं। तो उनके बेटे भार्गव को जो शुक्राचार्य हैं उनको मेरा प्रणाम। आगे आते हैं सातवां श्लोक शनि भगवान के लिए, शनि देव के लिए। नीलांजन समाभासम मतलब जो अंजन मतलब जो क्या कहते हैं उसको आप, काजल, हाँ तो काजल के समान कलर रखने वाले रवि पुत्र जो सूर्य भगवान के बेटे हैं, और यम अग्रज मतलब जो यम से बड़े हैं, यम के अग्रज हैं। छाया मार्तंड संभूतम, छाया जो आपका क्या नाम है उसका, संध्या, संध्या की जो छाया है और मार्तंड से उत्पत्ति जिसका हुआ है, वैसे शनि शनिश्चर भगवान को मतलब जो धीरे धीरे चलते हैं, शनै चरेति इति शनैश्चर, तो ऐसे शनिश्चर भगवान को मेरा नमस्कार है। आठवां श्लोक जो है वो राहुदेव के लिए है। तो अर्धकायम महावीर्यम, ठीक है, जिसका शरीर पूरा नहीं है, आधा काय है, आधा शरीर है, महावीर्यम मतलब जो बहुत बलशाली हैं। चंद्र आदित्य विमर्दनम, जो सूर्य और चंद्र दोनों को ग्रहण कर लेते हैं, दोनों को कंट्रोल में ले लेते हैं। सिंहिका गर्भ संभूतम मतलब इनकी माँ का नाम सिंहिका है, उनके गर्भ से इनकी उत्पत्ति हुई। ऐसे राहुदेव को मेरा प्रणाम है। अर्धकाय महावीर्यम चंद्रादित्य विमर्दनम सिंहिका गर्भ संभूतम तम राहुम प्रणमाम्यहम। नौवां श्लोक जो है वो केतुदेव के लिए, उसको देखते हैं। पलास पुष्प संकासम तारक ग्रह मस्तकम, तो इसमें क्या है कि पलास के पुष्प के समान जो दिखते हैं, ठीक है, तारक ग्रह मस्तकम मतलब कि हम लोग देखेंगे कि नक्षत्र जब आता है तो नक्षत्रों में सबसे पहला नक्षत्र क्या कौन सा होता है, अश्विनी होता है, और अश्विनी नक्षत्र के मालिक कौन है, केतु हैं। तो यही है कि तारक ग्रह मस्तकम, कि तारा तारा द्वारा जो निर्मित ग्रह है उसके मस्तक पे है, मतलब सबसे पहले इनका आता है, इनका जो नक्षत्र आता है। रौद्रम रौद्रमतकम मतलब बहुत रौद्र हैं, मतलब उनके जो इंटेंस गुस्सा जो है वो स्वभाव को बता रहा है कि रौद्रम रौद्रमतकम घोरम। इंटेंस के साथ ये फियर्स भी हैं, घोर भी हैं, और ऐसे केतुदेव को मेरा प्रणाम है। और आखिरी श्लोक देख लेते हैं कि इति श्री व्यास मुखोद्गीतम यह पठे सुसमाहित। मतलब इस प्रकार भगवान व्यास द्वारा, उनके मुख द्वारा जो ये गीत निकला, इसको जो इंसान सुसमाहित मतलब फुली डिवोटेड होकर के पूर्णतः जो है डिवोशन के साथ पढ़ता है, दिवा वा या दिवा रात्रो विघ्न शांतिर भविष्यति। मतलब दिन में या रात में या फिर दिन और रात में किसी भी समय किसी भी प्रकार से पढ़ता है, उसका सारा विघ्न जो है वो शांत हो जाता है, भविष्यति शांत हो जाता है। ठीक है, तो हम आशा करते हैं कि nav grah storta जो है आप लोगों के समझ में आया होगा। और जो भी एस्ट्रोलॉजी सीखना चाहते हैं या जिनको भी एस्ट्रोलॉजी के रेमेडी वगैरह से डर लगता है, लगता है कि ठग उगलेगा या कुछ कर देगा this that, तो उनके लिए सबसे नॉर्मल सा, सबसे सिंपल सा चीज़ है कि आप सुबह उठे, नहाने सुनाने के बाद nav grah storta का पाठ करें। तब तक के लिए जय श्री गणेश।